Hello friend, welcome to civil Gyan. Please इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो दोस्तों, आज हम आपके लिए जो टॉपिक लेके आए हैं वो है 1200 स्क्वायर फीट का मकान बनाने में आखिर कितने रुपए खर्च हो जाएंगे। जी हाँ, कितने रुपए खर्च हो जाएंगे 1200 स्क्वायर फीट का मकान बनाने में। टोटल कॉस्ट हम आपको बताएंगे आज के रेट लिस्ट के हिसाब से कि आज के रेट लिस्ट के हिसाब से कितने रुपए आपके खर्च होंगे। तो आइए देखते हैं। देखिए, हम आपको आज जो बताएंगे वो थंब रूल के हिसाब से बताएंगे। थंब रूल का मतलब ये होता है कि जब भी कोई मकान बनता है तो उसका शुरू से लेके लास्ट तक जो भी बजट होता है, इस हिसाब से हम उसका पूरा प्रैक्टिकली देखते हैं और उस हिसाब से हम निकालते हैं कि आखिर पर स्क्वायर फीट कितने रुपए लगे हैं। तो आज के हिसाब से जो हमारा प्रैक्टिकली जो भी निकला है वो है पर स्क्वायर फीट तेरह सौ चालीस रुपये आज के हिसाब से लग रहे हैं टोटल कॉस्ट में। तो अगर आज बारह सौ स्क्वायर फीट का मकान बनाना हो तो बारह सौ इंटू तेरह सौ चालीस रुपये हम कर देंगे, जो कि आएगा कोई सोलह लाख आठ हज़ार रुपये के करीब। तो राउंड फिगर में सोलह लाख आप मान के चलिए। तो आज अगर हमें कोई घर बनाना हो तो सोलह लाख रुपए लगेंगे। इसमें थोड़ा अप डाउन हो सकता है क्योंकि कहीं ना कहीं रेट ऊपर नीचे होता है, तो इस हिसाब से अप डाउन हो सकता है, लेकिन सोलह लाख रुपए लगेंगे। अब ये सोलह लाख कहाँ कहाँ लगेंगे, आइए इस पे देखते हैं कि आखिर सोलह लाख रुपए हमारे लगेंगे कहाँ। देखिए, घर बनाने के लिए हमें दो चीज़ें चाहिए होती हैं, एक तो लेबर, दूसरा मटेरियल। तो आइए पहले हम देखते हैं मटेरियल हमें क्या-क्या लगेगा, कितने का लगेगा। तो आइए बात करते हैं पहले सीमेंट की। तो सीमेंट निकालने के लिए हम क्या करते हैं, बिल्डअप एरिया से पॉइंट फाइव का इंटू कर देते हैं। तो यहाँ बारह सौ से हम पॉइंट फाइव का इंटू किए तो छः सौ बैग सीमेंट बारह सौ स्क्वायर फीट के मकान में लगेगा। सिंपल सा है। अब छः सौ बैग सीमेंट लगेगा। एक बैग सीमेंट का आज का जो रेट है वो है तीन सौ चालीस रुपये। तो इस हिसाब से दो लाख चार हज़ार रुपये का सीमेंट लग जाएगा। अब स्टील, स्टील जो है बिल्डअप एरिया से फोर पॉइंट फोर सेवन का इंटू करते हैं स्टील के लिए। तो हमने फोर पॉइंट फोर सेवन का इंटू किया तो बारह सौ into four point four seven equal to five three six four K G. और स्टील का रेट है इकतालीस रुपया पर के जी। इस हिसाब से हमें दो लाख उन्नीस हज़ार नौ सौ चौबीस रुपये का स्टील पड़ गया। दो लाख चार हज़ार का सीमेंट, दो लाख उन्नीस हज़ार का स्टील। अब आते हैं सेंड पे। तो सेंड के लिए हम क्या करते हैं, buildup area into point eight one six. तो हमने buildup area into point eight one six किया तो nine seven nine point two quintal आ गया। तो इसको हम टन में डिवाइड करेंगे तो ninety seven point nine two ton. तो जो सेंड का रेट है आजकल मार्केट में तेरह सौ अस्सी रुपये पर टन है। इस हिसाब से एक लाख पैंतीस हज़ार एक सौ उनतीस रुपये साठ पैसे का हमारा सेंड पड़ जाएगा। और सेम इसी तरीके से हम करेंगे तो हमारा पड़ जाएगा एक लाख छः सौ चौरासी रुपये अस्सी पैसे का एग्रीगेट पड़ जाएगा। ठीक है, अब आते हैं हम ब्रिक पे। ब्रिक क्या होता है, ब्रिक के लिए हम बिल्डअप एरिया इंटू एट्टीन से करते हैं। तो बारह सौ into eighteen is equal to इक्कीस हज़ार छः सौ नोज़, मतलब इक्कीस हज़ार छः सौ ईंट लगेंगी बारह सौ स्क्वायर फीट का मकान बनाने में। अब ईंट का रेट है सात रुपया पर ईंट, तो इस हिसाब से इक्कीस हज़ार छः सौ इंटू सेवन हो गया हमारा एक लाख इक्यावन हज़ार दो सौ रुपये का ईंट पड़ जाएगा। तो एक लाख पैंतीस हज़ार एक सौ उनतीस रुपये साठ पैसे का सेंड, एक लाख चौंसठ हज़ार चौरासी रुपये अस्सी पैसे का हमारा एग्रीगेट और एक लाख इक्यावन हज़ार दो सौ रुपये का हमारा ब्रिक पड़ जाएगा। अब जो हमारा अगला आइटम है वो है लेबर कॉस्ट। देखिए लेबर कॉस्ट जो होता है वो तीन सौ तीन तीस रुपये पर स्क्वायर फीट पड़ता है। उसमें सिर्फ मेसन और लेबर नहीं होते, उसमें mason, labour, electrician, plumber, painter और आपका जो भी आते हैं छोटे मोटे काम करने के लिए, सारे लेबर कॉस्ट हमने जोड़ दिए। तो तीन सौ तीस रुपया पर स्क्वायर फीट के लेबर कॉस्ट में आपका पूरा काम हो जाता है। वैसे तो अगर सिविल लेबर की बात करें तो आजकल रेट एक सौ अस्सी से दो सौ रुपये चल रहा है, पर ये टोटल सबको मिला के करें तो तीन सौ तीस रुपये पर स्क्वायर फीट का लेट ले, लेबर कॉस्ट चल रहा है, जिसके हिसाब से तीन लाख छियानवे हज़ार रुपये हमारा लेबर कॉस्ट पड़ जाएगा। बाकी paint, wood, plumbing, electrician, E T C सारे आइटमों का हमने साढ़े तीन लाख रुपये ले लिया। और एक्स्ट्रा ओवरहेड जो चार्ज होता है, जैसे गाड़ी का किराया भाड़ा, ई टी सी, जो भी उसमें ओवरहेड चार्ज आते हैं, वो हमने पचास हज़ार रुपये रख लिए। तो इस हिसाब से लेबर कॉस्ट हमारी पड़ पड़ रही है तीन लाख छियानवे हज़ार रुपये। बाकी के जो हम पेंट का काम कराएंगे, वुड का काम कराएंगे, प्लम्बर का काम कराएंगे, इलेक्ट्रीशियन का काम कराएंगे, तो ये लमसम हमने जोड़ लिया है साढ़े तीन लाख रुपये। और जो हमारा एक्स्ट्रा चार्ज आता है वो हमने जोड़ लिया है पचास हज़ार रुपये। ये हमारे एक्स्ट्रा वर्क का पचास हज़ार रुपये, ये तो आ ही जाता है, लगभग हो ही जाता है। तो इस तरह से हमारा जो टोटल कॉस्ट बनेगा वो बनेगा, सीमेंट हमें पड़ेगी दो लाख चार हज़ार रुपये की, सेंड हमें पड़ेगा एक लाख पैंतीस हज़ार एक सौ तीस रुपये का, एग्रीगेट हमारा पड़ेगा एक लाख छः हज़ार पच एक लाख छः सौ पचासी रुपये का, माफ़ कीजिएगा एक लाख छः सौ पचासी रुपये का। स्टील हमारा पड़ेगा दो लाख उन्नीस हज़ार नौ सौ चौबीस रुपये का, ब्रिक हमारा पड़ेगा पन एक लाख इक्यावन हज़ार दो सौ रुपये का, एक्स्ट्रा आइटम हमारे साढ़े तीन लाख के, ओवरहेड चार्जेस पचास हज़ार के और लेबर कॉस्ट पड़ जाएगी तीन लाख छियानवे हज़ार का। तो इस तरह से जो हमारा टोटल कॉस्ट पड़ रहा है वो पड़ रहा है सोलह लाख छः हज़ार नौ सौ उनतालीस रुपये। सोलह लाख छः हज़ार नौ सौ उनतालीस रुपये में हमारा घर बन जाएगा, जो राउंड फिगर में सोलह लाख है। देखिए इसमें क्या होता है कि एक आध लाख ऊपर नीचे हो जाता है। वो क्यों हो जाता है? क्योंकि कई बार हमें कोई आइटम सस्ता मिल जाता है, कई बार हमें आइटम महंगा भी मिल जाएगा। कई बार कोई चीज़ें हम जैसे अब, अब वुड का आइटम हुआ तो वो चीज़ें क्या करते हैं, हम सस्ती भी लगा लेते हैं, कोई कोई हाई क्वालिटी की लगा लेता है, कोई लो क्वालिटी की लगा लेता है। तो इसलिए ये जो भी रेट है इसमें एक आध लाख रुपए ऊपर नीचे हो सकता है। लमसम एस्टिमेशन जो होता है वो इतना ही होता है। कई बार क्या होता है कि हमारी ड्राइंग भी इफ़ेक्ट करती है बजट को, ड्राइंग की वजह से भी बजट ऊपर नीचे होता है, तो ये सब चीज़ें भी होती हैं। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताइए, और अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you very much.